नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LODHAJI CLASSES के BA प्लेटफॉर्म पर। दरअसल अभी हम Foundation Course को डिस्कस कर रहे हैं BA 3rd year के अंतर्गत। तो BA 3rd year कहें या BCom 3rd year या BSc 3rd year या BBA या BS, BCA या BHSc, इन सभी 3rd year के छात्रों का जो Foundation Course होता है वो एक जैसा होता है, सेम होता है, कोई चेंजेस नहीं होता है। क्लियर है ना? तो इन सभी छात्रों के लिए, 3rd year के सभी छात्रों के लिए ये वाली सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रही है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इससे पहले, इस सीरीज से जस्ट पहले हम इसका 3rd year का हिंदी कंप्लीटली एमसीक्यू फॉर्मेट में ही डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें हमने 10 सेशन लिए हैं, 10 लेक्चर लिए हैं। वो 10 ही लेक्चर में हम यूनिट फर्स्ट से लेकर के यूनिट लास्ट तक के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं उन सबको हमने डिस्कस किया है। उसके साथ ही साथ में लेक्चर नंबर 10 के रूप में हमने उसके एक मॉडल पेपर पर भी डिस्कस किया है, जिसमें 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर भी देखे थे। तो इस प्रकार से लेक्चर 1 से लेकर के 10 तक की पूरी कहानी में हमने 3rd year की हिंदी को पूरी तरह कंप्लीट कर लिया है, जो कि फाउंडेशन की सामान्य हिंदी थी। क्लियर है? और जैसा मैंने आपको बताया था कि हिंदी कंप्लीट होते ही हम इंग्लिश वाले पार्ट को स्टार्ट कर लेंगे। तो दोस्तों आज से हम इंग्लिश लैंग्वेज को ही स्टार्ट करने जा रहे हैं, english language and communication skills, जो कि आपके पूरे पार्ट का नाम है, ठीक है ना। तो इस पार्ट के अंतर्गत मैं आपको प्रारंभ में ही बता दूं, आज ही चूंकि हम इंग्लिश को स्टार्ट कर रहे हैं तो आज आपके लिए जान लेना ज्यादा बेहतर होगा, एक दो मिनट ज्यादा लग जाएगा सेशन में स्टार्ट करने में, वो चलेगा। लेकिन आप प्रारंभ में ही अच्छे से जान ले कि पूरी सीरीज में इसमें 10-15 जितने भी लेक्चर होने वाले हैं, उस कंप्लीटली इस पूरी सीरीज में आप किस प्रकार से पढ़ने वाले हैं, क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, किस फॉर्मेट में पढ़ेंगे, वो सारी बातें आपको भी प्रारंभ में 2-3 मिनट देकर के आप जान ले तो ज्यादा बेहतर होगा। तो दोस्तों इस पूरी कंप्लीट सीरीज में कंप्लीट english language वाले इस पूरे विषय में दोस्तों कम से कम हम 400 क्वेश्चन आंसरों पर डिस्कस करने वाले हैं। ये 400 एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर ऐसे होंगे जहां से जब एग्जाम में जाए, एग्जाम देने जाएंगे ना, तो एक भी क्वेश्चन आपका आउट नहीं जाएगा। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों यहां से आपको 100% मिल ही जाएंगे। क्यों मिल जाएंगे? क्योंकि यूनिट फर्स्ट से लास्ट तक जितने भी आपके क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं, सभी टॉपिकों से रिलेटेड सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हम लेकर के यहां पर 400, मोर देन 400 क्वेश्चन के रूप में आपको यहां दे दूंगा। मैं लेक्चर लूंगा, लेक्चर के बाद में नोट्स प्रोवाइड करूंगा, जिसके माध्यम से आप बार-बार रिवीजन लगा करके आप स्ट्रॉन्ग फील करोगे अपने आप को भी, और आप जो है ना पूरी तरह आपकी जो पकड़ है क्वेश्चन आंसरों पर बहुत मजबूत बन जाएगी, बिल्कुल भी नहीं छूटने वाला है, ठीक है ना। लेकिन हिंदी में हमने क्या किया था दोस्तों, कंप्लीट टॉपिक वाइज टॉपिक में मैंने आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में क्वेश्चन आंसर दिए थे। सेम फॉर्मेट यहां पर भी लेने वाले हैं। यहां पर भी मैं आपको टॉपिक वाइज टॉपिक दूंगा, टॉपिक वाइज टॉपिक, हर टॉपिक पर एक सेशन लाकर दूंगा, चाहे वो 10 मिनट का ही सेशन क्यों ना हो। अगर कम से कम क्वेश्चन होंगे ना तो भी उस पर हम वीडियो बनाएंगे, तब भी आपको लेक-, आपके लिए लेक्चर लेकर के आएंगे, भले वो छोटा सा हो।
चलेगा, लेकिन सेपरेट तरीके से आपको स्टडी करनी है, हर टॉपिक के अलग-अलग क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं, ठीक है ना। बहुत सिंपल सा होने वाला है, बहुत इजी फॉर्मेट में होने वाला है, कम से कम समय आपका लगने वाला है। कंप्लीटली हम बात करेंगे, सबसे पहले स्टोरी को समझेंगे, स्टोरी को समझते ही उसी पर आधारित जितने भी क्वेश्चन आंसर हो सकते हैं उनका, उन क्वेश्चन आंसरों को हम लगाएंगे जो कि एमसीक्यू फॉर्मेट में होने वाले हैं। बात समझ आई ना? तो दोस्तों आज का सेशन हम किस पर लेने वाले हैं? The express poem पर। किस पर? The express poem पर, ठीक है। तो अच्छा, इनके राइटर कौन है, पोइट कौन है? तो स्टेफन, Stephen Spender साहब जो है इसके राइटर हैं, किसके? The express poem के। क्लियर है ना? तो सबसे पहले हम समझेंगे the express poem की समरी को, मतलब उसके कंप्लीट सारांश को, और उसके बाद में the express train से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में, उन क्वेश्चनों पर भी हम डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं लेक्चर नंबर फर्स्ट आज का। क्लियर है? चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अच्छा, आगे बढ़े उससे पहले जैसा कि मैं हर लेक्चर में आप लोगों को बोर करता हूं, है ना, कुछ सेकंड के लिए मैं यहां पर भी बोर करने वाला हूं आपको। देखिए, जितने भी आ, सिर्फ Foundation Course नहीं बल्कि बीए के सभी विषय हमारे द्वारा आप लोगों को इसी चैनल पर यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर ही पढ़ाए जा रहे हैं, पूरे विस्तार पूर्वक डिटेल में, एमसीक्यू नहीं डिटेल में भी पढ़ाए गए हैं आपको कंप्लीट सभी सब्जेक्ट, लगभग बीए के सभी सब्जेक्ट। अगर देखना चाहते हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के आसानी से देख सकते हैं, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर के आसानी से देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप चाहते हैं कि बार-बार कहां पर यूट्यूब चैनल में घुस करके आप उसको सर्च करोगे या फिर डाउनलोड करने पड़ते हैं, बहुत सारी झंझटें रहती है। अगर ये सब झंझटें नहीं करना चाहते दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन में ग्रुप की लिंक दी गई है, टेलीग्राम और Whatsup Group की, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर डेली अपडेट आपको प्रॉपर डेली अपडेट मिलते रहते हैं और साथ ही साथ में जितने भी लेक्चर हमारे द्वारा जितने भी सब्जेक्ट पढ़ाए गए हैं वो सभी सब्जेक्ट की लिंक भी आपको एक ही जगह मिल जाएगी, जिसे जब चाहे आप पढ़ सकते हैं। और नोट्स की लिंक भी आपको एक ही जगह, मतलब कि आपके ग्रुप में ही अवेलेबल करवा दी जाती है, ताकि जब चाहे तब आप नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, जब चाहे तब आप लेक्चर को देख सकते हैं। क्लियर है ना? चलिए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट सेशन। दोस्तों आज से हमारी शुरुआत होने जा रही है 3rd year की English Language की, ठीक है ना। ये पहला लेक्चर है इसलिए थोड़ा सा बोरिंग, मतलब कि ये बोरिंग नहीं बोलूंगा, बल्कि एक बेसिक सी इंफॉर्मेशन है जो मेरे देना बहुत जरूरी है आप लोगों के लिए। हो सकता है कुछ स्टूडेंटों को ऐसा लग रहा हो कि सर स्टार्टिंग में आप बहुत टाइम ले रहे हैं या फालतू का टाइम वेस्ट कर रहे हैं, टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, वो सब आपको लग सकता है, लेकिन जो कंटिन्यू पढ़ने वाला स्टूडेंट है, है ना, जिनको कंफ्यूजन बनी रहती है, उनके लिए बहुत जरूरी है। मैं एक एक बात को इस पहले लेक्चर में ही क्लियर कर दूं ताकि आप लोगों को आगे कोई डाउट बचे ही नहीं, ठीक है ना। तो अभी तक की सारी बात हुई है, अब हम बात करने वाले हैं अपने विषय पर जिसके को हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसके सिलेबस की मैं बात करूं, सिलेबस की बात करूं तो English Language के सिलेबस में दोस्तों हम विशेष रूप से तीन यूनिट पढ़ने वाले हैं।
ठीक है, Foundation Course की English Language वाले सीरीज में तीन यूनिट आपको पढ़ने को मिलेगी, फर्स्ट और सेकंड और एक थर्ड यूनिट। ठीक है, तो हम यहाँ पर ये देखने वाले हैं प्रारंभ में ही कि फर्स्ट यूनिट में क्या-क्या आने वाला है, सेकंड में क्या और थर्ड यूनिट में क्या-क्या आने वाला है। उसके बाद हर लेक्चर में नहीं बताऊंगा, don't worry, her lecture में इतना नहीं पकाऊंगा, बस पहले लेक्चर है इसलिए आप इसको देख लीजिएगा, है ना, थोड़ा शॉर्ट में जल्दी कर देते हैं। देखिए दोस्तों, फर्स्ट, फर्स्ट यूनिट में आपको रीडिंग, राइटिंग और इंटरप्रिटेशन स्किल्स पर फोकस करना है, क्लियर है ना। और ये सबके सब आपको एमसीक्यू फॉर्मेट में ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में और एमसीक्यू में ही आपको जवाब देना है। लेकिन, लेकिन थोड़ा सा चेंज करते हुए, जैसे कि कुछ पोइम है the express, the world, the world is too much with us, ठीक है, जो कि विलियम वर्ड्सवर्थ साहब के द्वारा लिखी है, the financial career, ठीक है ना, स्टेफन, स्टेफन लीकॉक के साहब के द्वारा, ठीक है, रनिंग फॉर गवर्नर। तो ये सारी जो पोइम है, ये सारी जो पोइम है, इन पोइम के सभी पोइम के सारांश अर्थात की समरी को समझते हुए, समझने के बाद में तुरंत बाद में हम इसके क्वेश्चन आंसर लगाएंगे। इसी तरह से सेकंड यूनिट में एसे राइटिंग आपको करने हैं। एसे राइटिंग, एसे राइटिंग में, अ, जो भी इसके अलग-अलग पार्ट होते हैं उन सब पर हम डिस्कस करेंगे। अलग-अलग पार्ट के, है ना, एसे राइटिंग में जितने भी संभव पार्ट हो सकते हैं उन सब पर हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा थर्ड यूनिट की बात करें तो थर्ड यूनिट में दोस्तों हम विशेष रूप से दो तीन विशेष क्वालिटी को देखने वाले, जिससे कम्यू-, अ, कम्युनिकेटिव, कम्युनिकेटिव स्किल्स देखेंगे, एसेंशियल, अ, कन्वर्सेशन को देखने वाले हैं, है ना। तो इसमें जितने भी पॉसिबल पार्ट होंगे उन सब पर डिस्कस करते हुए, ठीक है, filling in FIR, writing resume लिखना, ठीक है, ईमेल राइटिंग, ब्लॉग राइटिंग, या ये सब कुछ जितने भी टॉपिक इसमें संभवतः आ सकते हैं उन सब पर हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं थर्ड यूनिट में। इसके साथ में आपकी सीरीज कंप्लीट होगी। और लास्ट में दोस्तों सीरीज को कंप्लीट करने उससे पहले जितने भी कीवर्ड हो सकते हैं उन सभी कीवर्ड पर भी हम यहां पर विस्तार से बात करने वाले हैं। ये कीवर्ड पर कोई डिस्कशन नहीं होता है, कहीं नहीं करवाते हैं, लेकिन हम लेंगे क्योंकि हम किसी भी तरह का कोई चांस नहीं लेना चाहते कि किसी भी प्रकार से कोई नंबर कमा, चाहे वो Foundation Course ही, अरे Foundation Course के नंबर नहीं जुड़ेंगे क्या? बिल्कुल जुड़ेंगे ना यार, ठीक है ना। चलिए तो अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, सिलेबस के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो आज हम क्या पढ़ने वाले दोस्तों, तो फर्स्ट यूनिट में, फर्स्ट यूनिट में हम सबसे पहले हम देखने वाले हैं यहां पर the express, जो स्टेफन, स्टेफन साहब के द्वारा लिखित है, एक पोइम है। तो the express क्या है? The express और कुछ नहीं बल्कि द एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में कहा गया है। ध्यान सुनिएगा इसको ना, आ, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट भाई, गिरो मत यार, ऐसे समझिए, भूल जाइए कि आप इंग्लिश पढ़ रहे हैं। पहली बात तो, पहली कंडीशन तो यही है कि आप इंग्लिश भूल जाइए, क्योंकि मैं भी भूल गया हूं पढ़ाते वक्त। पढ़ना बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई आप इतिहास पढ़ रहे हो या राजनीति विज्ञान पढ़ रहे हो या समाजशास्त्र पढ़ रहे हो, बिल्कुल आसान तरीके से। किसने कहा कि इंग्लिश आसान तरीके से नहीं पढ़ी जा सकती, आसान तरीके से याद नहीं रखी जा सकती? हंड्रेड परसेंट रखी जा सकती है भाई। अपनी भाषा में इसको याद रख सकते हो, अपनी भाषा में इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, अपनी भाषा में इस इंग्लिश को पढ़ करके समझा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, सब पॉसिबल है, इच्छा आपके अंदर होना चाहिए। देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो पोइम कौन सी है, कविता कौन सी है, द एक्सप्रेस नाम की। किसने लिखी है? <coughs> किसने लिखी है? Stephen Spender साहब ने लिखी है, Stephen Spender ने लिखी है। नाम ये आपको दोनों याद रखना है। तो जब भी आपके सामने नाम आए, <coughs> सॉरी यार, जब भी नाम आए द एक्सप्रेस पोएम किस के राइटर कौन है, तो स्टेफन साहब है, स्टेफन, स्टेफन स्पेंडर साहब है, पहली बात तो। अच्छा, तो द एक्सप्रेस किससे संबंधित है? कॉमन सेंस लगाइए भाई, मैंने अभी कहा ट्रेन से, कौन सी ट्रेन? एक्सप्रेस ट्रेन से संबंधित है। क्या कहना चाहता है, तो इसको हम सामान्य रूप से समझेंगे, व्यवहारिक रूप से भी समझेंगे। एक बार इस स्टोरी को थोड़ा सा पढ़ेंगे और साथ ही साथ में इसको व्यवहारिक रूप समझते हुए चलेंगे ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है ना। व्यवहारिक पक्ष पर ध्यान देना, मैं कहीं कहीं पर ये लाइनें भी पढ़ूंगा, ये लाइनें भी पढ़ूंगा, लेकिन आप जब पीडीएफ डाउनलोड करोगे ना दोस्तों, तो आपके लिए मैंने विशेष सुविधा दे रखी है, इंग्लिश के साथ में हिंदी ट्रांसलेशन भी दिया हुआ है ताकि आप पूरी कविता को अच्छे से पढ़ के और समझ सके, ठीक है ना। कंप्लीट जो सारांश है, जो कंप्लीट समरी है, समरी को हिंदी में भी ट्रांसलेट करके दिया हुआ है। जिसको हिंदी पढ़ना हिंदी पढ़ के समझ सकता है, जिसको इंग्लिश पढ़ना इंग्लिश पढ़ के समझ सकता है, जिनको दोनों मर्ज करके पढ़ना है बहुत अच्छी बात है, दोनों में समझिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात समझ आई ना? तो इसका पहले आप समरी समझ लीजिए क्या कहा जा रहा है। देखिए किसने लिखी ये <coughs> कविता, क्या हुआ यार, एक मिनट फ्रेंड्स, किसने लिखी है कविता? <clears throat> ये कविता लिखी है Stephen Spender साहब ने, जिनका जन्म 1909 में हुआ। कहां पर? लंदन में इनका जन्म हुआ। इनका जो नाम है दोस्तों, या कहें कि इनको एक सम्मानित निबंधकार और उपन्यासकार के रूप में जाना जाता है, जैसे कि इजेस्ट, एसेइस्ट और नोवेलिस्ट, है ना, रिस्पेक्टेड एसेइस्ट और नोवेलिस्ट, नोवेलिस्ट के रूप में इनको जाना जाता है। इन्होंने अपना काफी समय 20वीं शताब्दी के उन विद्वान, उन विद्वान साहित्यकारों के साथ निकाला है जिनका विशेष रूप से नाम उल्लेखनीय आज भी है और उस समय भी था। याद रहे, 20वीं शताब्दी के प्रसिद्ध विद्वानों में, प्रसिद्ध साहित्यकारों में इनका नाम गिना जाता है। इसके बाद में अगर बात करें तो इसके बाद का समय जो है उन्होंने अपना एक प्रोफेसर के, अंग्रेजी के प्रोफेसर के रूप में लंदन के एक यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में उन्होंने अपना समय बिताया, समय बिताया। काफी समय इन्होंने जो है प्रोफेसर के रूप में इन्होंने दिया है। इनकी कविताओं की अगर बात करें कि इन्होंने विशेष रूप से किस एनवायरनमेंट को चुना है या किस प्रकार का एनवायरनमेंट इनकी कविताओं में रहा है, तो दोस्तों स्पष्ट रूप से इनकी जो ये कविता है द एक्सप्रेस, इसको देख करके कहा जा सकता है कि इनकी अधिकतम कविताओं में जो आधुनिकता होती ना, मॉडर्निटी, आधुनिकता, तो उस आधुनिकता के कारण मानव समाज किस प्रकार से प्रभावित हो रहा है, ये अधिकतम रूप से दिखाने का इन्होंने प्रयास किया है।
कि इस आधुनिकता के कारण मानव किस प्रकार से प्रभावित हो रहा है और विशेष रूप से आम व्यक्ति, आम समाज, समाज का आम मानव जो है, आम व्यक्ति जो है, वो किस प्रकार से नकारात्मक रूप से प्रभावित हो रहा है। ये सारी बातें उन्होंने बताने का प्रयास किया है कि जैसे जैसे आधुनिकता आती जा रही है वैसे वैसे आम मानव किस तरह से उससे परेशान हो रहा है या फिर कहें कि प्रभावित हो रहा है। तो उन्होंने यहां पर आम व्यक्ति के स्थान पर क्या कहा, उन्होंने समाज कहा, सोशल कहा, ठीक है ना। तो जो सोसाइटी होती है वो किस प्रकार से इससे प्रभावित हो रही है, तो इनकी कविताओं में विशेष रूप से हमें यही विशेष रूप से देखने को मिलता है। दूसरी बात कहें तो जो कविता लिखने का इनका ढंग था, या जो कविताओं पर जहां पर इन्होंने प्रभाव दिया है, उन प्रभावों को देखते हुए हमें यह लगता है, ये लगता है कि वो हमेशा अपने काम में work often engaged with the technology, वो हमेशा हमेशा टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए रहे हैं, टेक्नोलॉजी से जुड़े रहे हैं, क्योंकि अधिकतम कविताओं में उन्होंने विशेष रूप से प्रौद्योगिकी पर चर्चा की है या प्रौद्योगिकी को दर्शाने का प्रयास किया है आधुनिकता के क्रम के साथ साथ। अब यहां पर समझने वाली बात यह है कि एक तो ये आधुनिकता को जो है बढ़ावा देते हैं, मतलब आधुनिकता के प्रभाव को दिखाते हैं, है ना, आधुनिकता के क्रम को दर्शाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ये ट्रेन का और आधुनिकता का क्या संबंध है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, कवि जो भी कविता होती है या जो भी पोइम होती है ना, उनका उद्देश्य यही होता, पढ़ने में आपको लगता कुछ और है लेकिन उद्देश्य उसका वास्तविक कुछ और ही होता है, जिसे समझने वाले आसानी से समझ लेते हैं। जिसे द एक्सप्रेस ट्रेन को हम डायरेक्टली आधुनिकता के साथ में जोड़ सकते हैं। और चूंकि आज हम समरी डिस्कस कर रहे हैं, है ना, तो समरी मतलब क्या होता है, सारांश होता है। उनकी जो पूरी द एक्सप्रेस पूरी पोइम है उसका जो सारांश क्या क्या है, हम उस इंपॉर्टेंट बातों पर चर्चा कर रहे हैं ताकि इससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हमें एग्जाम में फेस करने हो सकते हैं वो सबके जवाब हम आसानी से दे पाए। ठीक है, तो इनके जो काम करने का तरीका था उससे हम कह सकते हैं कि ये टेक्नोलॉजी से विशेष रूप से जुड़े हुए रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा 1930 के जितने भी जो राइटर रहे हैं, जो प्रसिद्ध राइटर रहे हैं, उनमें से एक नाम स्पेंडर साहब का भी आता है। 1930 के जमाने के जो प्रसिद्ध राइटर रहे हैं, राइटर रहे हैं, लेखक रहे हैं, है ना, तो उनमें एक विशेष नाम इनका भी आता है, इनका भी आता है। क्लियर है? तो the Express as a poem is primarily concerned with the uncanny presence of the train and its ability to dis, uh, distort the otherwise familiar environment. तो जो द एक्सप्रेस पोइम हम पोइम का जो हम सारांश पढ़ रहे हैं, जो द एक्सप्रेस पोइम है, ये स्पष्ट रूप से स्पष्ट रूप से मौजूदा जो कविता है, जो ये कविता है, ये मुख्य रूप से ट्रेन की जो उपस्थिति और उसकी उसकी अन्यथा परिचित वातावरण, अन्य जो वातावरण है, वातावरण को विकृत करने की क्षमता से संबंधित है। मतलब इसका ये हुआ कि जो द एक्सप्रेस पोइम है दोस्तों, इस पोइम का संबंध, इस पोइम का संबंध एक ऐसी ट्रेन से है या एक ट्रेन की उपलब्धता से है, और जिसकी उपलब्धता कोई आम उपलब्धता नहीं है बल्कि अलौकिक उपलब्धता है। ये अलौकिक क्यों कहा जा रहा है? अलौकिक क्यों कहा जा रहा है? अनकेनी प्रेजेंस। क्या है? अनकेनी प्रेजेंस। ये अनकेनी मतलब अलौकिक उपलब्धता। तो ये अलौकिक उपलब्धता क्यों कहा गया है ट्रेन की? इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये उस समय की बात कर रहे हैं जब ट्रेन पहली बार आई थी। समझिएगा, जब ट्रेन को लोगों ने पहली बार देखा तो जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे आधुनिकता समाज में अपने पैर पसारती जा रही है। मतलब आधुनिकता भी ट्रेन के साथ साथ आगे बढ़ती जा रही है, जिसके कारण समाज प्रभावित हो रहा है। बात समझ आई? तो ये जो ट्रेन की उपलब्धता है समाज के लिए, तो इस उपलब्धता के कारण जो उनका वातावरण था, जो पुराना वातावरण था, जो लंबे समय से चला आ रहा था, उस वातावरण को इसने विकृत कर दिया है, तितर बितर कर दिया है, तोड़ दिया है, ब्रेक कर दिया है। बात समझ आई ना? चलिए इसी के अलावा इसको और आगे कंटिन्यू करते हैं। तो the poem begins by the describing the movement of express train leaves the station. तो इस पोएम की शुरुआत जो होती है दोस्तों, वो होती है एक्सप्रेस ट्रेन के प्लेटफॉर्म छोड़ने के समय से। Possibly for the first time, संभवतः पहली बार, and how enraptured the surrounding appear to be at the sight of it. उसे देखते ही उसका जो आसपास का वातावरण है, जैसे ही ट्रेन प्लेटफॉर्म छोड़ती है वैसे ही जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती चली जाती है वैसे वैसे उसका जो आसपास का सराउंडिंग है ना, सराउंडिंग, सराउंडिंग जो उसका जो भी आसपास का वातावरण था वो बड़ा ही मंत्रमुग्ध हो जाता है, बड़ा ही मंत्रमुग्ध हो जाता है। इसका मतलब क्या हुआ, बड़ा अजीब सा हो जाता है, मतलब जिज्ञासा पैदा करता है, जिज्ञासा पैदा करता है, ठीक है ना। तो क्यूरियोसिटी पैदा करता है लोगों के अंदर, कुछ जानने की इच्छाएं उनके अंदर जागती है कि यार ये क्या हो रहा है, ये किस प्रकार का है ना, ये किस प्रकार का इनोवेशन आ चुका है। तो जब भी कोई इनोवेशन होता है, जब भी कोई व्यक्ति नई चीज देखता है ना, तो उसमें एक अजीब सा बदलाव आता है। तो उसी बदलाव की इस पोएम के अंदर बात की जा रही है। तो पूरा समाज ऐसा मंत्रमुग्ध हो जाता है इसको देख करके। लेकिन आगे कहा गया है एज द पोएम कंटिन्यूअस, जैसे जैसे ये कविता आगे बढ़ती है, however the train seems increasingly out of the station with the surrounding and Spenders Spender uses this just uh, opposition to create a sense of foreboding.
तो कहा जा रहा है कि जैसे जैसे ट्रेन अपने परिवेश को, अपने वातावरण को छोड़ती हुई आगे बढ़ती चली जाती है, वैसे वैसे अपना जो परिचित वातावरण था, जो मेल जोल था, उससे बाहर निकलती जा रही है। जैसे कि आधुनिकता। आधुनिकता क्या, जब शुरुआत में आई तो वो अपने ही वातावरण में थी, लेकिन जैसे जैसे आधुनिक समय और आगे बढ़ता चला गया, वैसे वैसे लोग अपनी संस्कृतियों को भूलते हुए चले गए, लोग अपनी वास्तविकता को भूलते हुए चले गए और एक ऐसे वातावरण में जाकर के पहुंच गए जो पूरी तरह से अनजान है। और वर्तमान का जो भी शहरी जीवन है दोस्तों, वो इसका सबसे बड़ा उदाहरण है, है ना। अगर उदाहरण की बात करें तो आज वर्तमान का शहरी जीवन क्या है, स्पेंडर की इसी ट्रेन की तरह काफी आगे तक जा चुका है, अपना सराउंडिंग छोड़कर, अपने आसपास का वातावरण छोड़कर एक नए वातावरण में आ चुका है, है ना, जो लोगों को मंत्रमुग्ध करता है, आकर्षित करता है अपनी ओर, ठीक है ना। तो ये अपने मेलजोल से, अपने वातावरण से बाहर चली जाती है ट्रेन। और स्पेंडर इसकी तुलना, इसकी तुलना क्यों करते हैं, मतलब ऐसी बात क्यों करते हैं कि जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती जा रही है वो अपने माहौल को खोती जा रही है, अपने मेलजोल को खो देती है, उससे बाहर निकल जाती है। ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि वो कहने का प्रयास कर रहे हैं इस पोइम के इस सेंटेंस के माध्यम से कि आने वाले समय में ये ट्रेन इतनी आगे निकल जाएगी, ये आधुनिक जीवन इतना आगे निकल जाएगा कि मानव ही मानव को समझने के लिए तैयार नहीं होगा। समझिएगा, पूर्णतः मानव के अंदर स्वार्थी प्रवृत्ति आ जाएगी, वो खुद से ज्यादा दूसरे के बारे में कभी सोच ही नहीं पाएगा। जबकि प्राचीन मानव की प्रवृत्ति कुछ और थी और वर्तमान की कुछ और है, और आने वाले समय में मनुष्य की प्रवृत्ति पूरी तरह से परिवर्तित हो सकती है। Ultimately the passage of the train become symbolic of the broader societal changes, societal changes while feels uh, unstoppable even though it may do ordinary people more than harm than good. आखिरकार हम कह सकते हैं कि ट्रेन के गुजरने के, ट्रेन के गुजरने, जैसे जैसे ट्रेन गुजरती है, जैसे जैसे ट्रेन आगे बढ़ती चली जाएगी, वैसे वैसे समाज में परिवर्तन आता चला जाएगा। और फिर भले ही वो परिवर-, परिवर्तन भी कैसा, जिसको रोका, रोकना संभव नहीं है, अनस्टॉपेबल है। कैसा है? अनस्टॉपेबल है। इस परिवर्तन को रोकना संभव नहीं होगा। और फिर चाहे वो परिवर्तन ऑर्डिनरी पीपल के लिए, आम लोगों के लिए फायदे से ज्यादा नुकसान का ही क्यों ना हो, लेकिन वो परिवर्तन जो होगा वो होता ही चला जाएगा, इसको रोकना संभव नहीं होगा। तो दोस्तों ये छोटी सी समरी थी, ये छोटी सी समरी थी द एक्सप्रेस पोएम की। क्लियर है? तो इसी समरी के आधार पर ही आपके सामने अब कुछ क्वेश्चन आंसर है, मात्र पांच क्वेश्चन है। देखिए मैं आपको उतनी ही चीज प्रोवाइड करूंगा जितनी आपके लिए जरूरत है, है ना। फालतू का कचरा देने वाला नहीं हूं, डोंट वरी, फालतू का कचरा नहीं दूंगा। फालतू का कचरा देकर के मैं ना वीडियो या मतलब जो लेक्चर ले रहा हूं इसको लंबा करने का कोई आदी नहीं हूं भाई। इसमें मेरा समय और आपका समय ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका भी समय बचेगा। जितनी आवश्यकता है मैं उतना ही आपको प्रोवाइड करूंगा। तो आज की इस पोइम को समझना भी जरूरी था, ये आप समझ चुके हैं। अब इससे रिलेटेड मात्र पांच क्वेश्चन है, उनको लगा लीजिए, दैट्स ऑल। पांच से ज्यादा इसमें कुछ क्वेश्चन नहीं है, कभी कभार एक दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं एग्जाम में इस पोइम से। अब चूंकि पहली पोइम है यार, तो इसको तो याद करना ही पड़ेगा ना, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन देखना देखना मतलब देखने को मिल ही जाता है, एक ना एक क्वेश्चन मिल ही जाता है देखने को। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। चारों ऑप्शन को पहले हम खोल के आपके सामने रख देते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, क्या खोलता है देखिए, what is the primary theme, what is the primary theme, primary theme the Express. कहा जा रहा है कि जो आपकी पोइम है द एक्सप्रेस, इसकी प्राइमरी थीम क्या है, मतलब कि इसका प्राथमिक विषय क्या है, प्राथमिक विषय क्या है। अब आप आसानी से इसका रिप्लाई कर पाएंगे, देखिए समझिएगा। पहला ऑप्शन बोलता है द ब्यूटी ऑफ नेचर, कि प्रकृति की सुंदरता इसका विषय है क्या? तो आप कहेंगे यार प्रकृति की तो कोई बात ही नहीं हुई इसमें, तो नहीं, हटाइए इसको, ठीक है। द पावर ऑफ टेक्नोलॉजी, दिमाग को सतर्क कर लीजिए। द पावर ऑफ टेक्नोलॉजी, भैया आधुनिक परिवर्तन क्यों हो रहा है, मॉडर्निटी जो आ रही है वो मॉडर्निटी किस बेस पर आई है? अरे टेक्नोलॉजी के बेस पे तो आई है, है ना। टेक्नोलॉजी ही तो समाज को प्रभावित कर रही है। ट्रेन क्या है? अरे टेक्नोलॉजी का जीता जागता उदाहरण है, ठीक है ना। ट्रेन तो एक मात्र एक छोटा सा हिस्सा है टेक्नोलॉजी का। इसके अलावा टेक्नोलॉजी ने जितने भी रूप प्रकट किए हैं उन सबसे समाज में परिवर्तन तो आया है। तो इसलिए हम कह सकते हैं द पावर ऑफ टेक्नोलॉजी, क्या? The power of technology. Correct option आपका यही हो जाएगा, कोई ज्यादा आपको एनर्जी व्यर्थ करने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, आगे भी देखिए ऑप्शन इस प्रकार से भी है, the importance of human connection, human connection, भैया लोगों से जुड़ाव, लोगों से जुड़ाव इसका प्राथमिक विषय है, तो महत्व है ना, कोई जरूरत नहीं है। Exploration of the personal identity, तो व्यक्तिगत पहचान को खोजना, तो ये टेक्नोलॉजी है ना, इससे पोइम से कोई संबंध है क्या इसका? व्यक्तिगत पहचान को खोजना, बल्कि व्यक्तिगत पहचान को खोना इसका विषय है। टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, आधुनिकता आती जा रही है, व्यक्ति अपने आप को खोता जा रहा है, अपने आप से अनजान बनता जा रहा है। वो वास्तविक रूप से कोई व्यक्ति या हम या आप भी हैं दोस्तों, जितना हम दूसरों के बारे में जानते हैं ना, उतना हम खुद के स्वयं के बारे में नहीं जानते। ये भी याद रखिएगा, हम दूसरों के बारे में ज्यादा जानते, अपने बारे में नहीं। कभी अपने खुद का परिचय देखिए, कभी शीशे के सामने खड़ा होकर के अपने आप से बात करके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि आप अपने बारे में कितना जानते हो।
है ना। कभी ये ट्राई करके देखिएगा और हकीकत में आप अपने आप अंदर निराशा भर जाएगी कि यार मैं अपने बारे में नहीं जानता हूं, और एक जिज्ञासा उत्पन्न होगी, क्यूरियोसिटी उत्पन्न होगी आपके अंदर कि नहीं मुझे अपने आप को जानना पड़ेगा। और जिस दिन आपने अपने आप को जान लिया ना, बहुत बड़ी बात हो जाएगी वो। चलिए ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए ठीक है, अब इस, ये फर्क होता है यार, आपने समरी समझाना, समरी को डिस्कस कर लिया ना तो क्वेश्चन का रिप्लाई आसानी से दे पाएंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, while literary movement, literary movement मतलब क्या होता है, लिटरेरी का मतलब क्या होता है, हिंदी अनुवाद क्या होता है, साहित्य, है ना। मूवमेंट मतलब क्या होता है, आंदोलन। तो साहित्यिक आंदोलन, कौन सा, साहित्यिक आंदोलन, साहित्यिक आंदोलन, लिटरेरी मूवमेंट, ठीक है, साहित्यिक आंदोलन was Stephen Spender associated with. कहने का अर्थ यह है कि Stephen Spender जो, अ, राइटर हैं आपके, या कहें कि the express poem के, ये किस प्रकार के साहित्यिक आंदोलन से जुड़े हुए थे, समझिएगा, किस प्रकार के साहित्यिक आंदोलन से जुड़े हुए हैं। तो यार यहां पर एक कॉमन सेंस लगा दिया, चार ऑप्शन आपको सामने है, रोमांटिसिज्म, मॉडर्निज्म, रियलिज्म और पोस्ट मॉडर्निज्म, है ना, मतलब कि उत्तर आधुनिकवाद, और बी वाला क्या बोलता है, आधुनिकवाद, ठीक है, ये आधुनिकवाद है, मॉडर्निज्म। अब इस पूरी पोइम में किसकी बात हुई है, रोमांटिसिज्म कोई हुई क्या? अरे कहीं पर एक बार देखने को नहीं मिला। रियलिज्म की मतलब यथार्थवाद कहीं देखने को मिला नहीं। हमने सिर्फ आधुनिकता की बात की है इसमें, और कोई उत्तर आधुनिकता की बात भी नहीं, पोस्ट मॉडर्निज्म की बात भी नहीं की है। मेन हमारी चर्चा हुई है इस पूरी समरी में किसकी, मॉडर्निज्म। तो the express train में किसको एक्सप्रेस किया गया है, किसको एक्सप्रेस किया, मॉडर्निज्म को, आधुनिकता को, ठीक है, आधुनिकता को बताया गया है, इसलिए ऑप्शन इसका भी बी ही करेक्ट हो जाएगा। बात समझ आ रही ना। अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन है how does the train's presence affect the surrounding in the poem. तो इस पोइम के अकॉर्डिंग या इस पोइम में ट्रेन जो है आपकी, उस ट्रेन की उपलब्धता किस तरह से अपने आसपास के वातावरण को प्रभावित कर रही है, इफेक्ट कर रही है। सराउंडिंग का मतलब होता है आसपास का वातावरण, ठीक है ना। तो ट्रेन की उपलब्धता, ट्रेन का चलना, ट्रेन की उपलब्धता जिस जिस क्षेत्र में ट्रेन गुज-, जिस जिस क्षेत्र से ट्रेन गुजरती जा रही है उस क्षेत्र के आसपास के वातावरण को किस प्रकार से वो प्रभावित कर रही है, यही पूछा गया है। चार ऑप्शन है, it brings harmony and space, uh, and peace, माफ कीजिएगा पीस, हार्मोनी एंड पीस। पहला ऑप्शन बोलता है कि इसके द्वारा बड़ी शांति आ रही है, सद्भाव आ रहा है। क्या सही है ये कि ट्रेन के आ जाने से, ट्रेन के आ जाने से लोगों में सद्भाव और शांति का महसूस कर रहे हैं लोग? क्या सही है? बिल्कुल भी सही नहीं है भैया, गलत है ये तो, ठीक है, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं पूरी समरी में।
अगला है it causes chaos and destructions, chaos and destructions, विनाश। क्या यह है, क्या यह है जो है विनाश का कारण बन रही है? क्या यह विनाश का कारण बन रही है? चलिए इसके अलावा हम दूसरा, भाई ऐसा भी हमने कुछ नहीं पढ़ा कि जो आधुनिकता आ रही है ये विनाश का कारण बनती जा रही है, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, इतना कुछ खास नहीं है। तीसरा ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन सी है कि it, it elicits the curiosity and excitement. कहने का अर्थ है कि लोगों के इसके आने से, आधुनिकता के आने से या ट्रेन के गुजरने से, जिस जिस क्षेत्र से ट्रेन गुजर रही है उस क्षेत्र के लोगों में एक क्यूरियोसिटी उत्पन्न हो रही है या एक्साइटमेंट उत्पन्न हो रहा है। क्यूरियोसिटी मतलब कि जिज्ञासा, है ना, एक्साइटमेंट मतलब कि उत्सुकता। तो क्या उन लोगों में जिज्ञासा और उत्सुकता उत्पन्न हो रही है कुछ जानने की? जी हाँ, जब कोई परिवर्तन लोग देखते हैं तो उनके अंदर एक क्यूरियोसिटी उत्पन्न होती है, कुछ जिज्ञासा जागृत होती है कुछ जानने की, उससे आगे कुछ समझने की। इसलिए, इसलिए इसका ऑप्शन सी एकदम करेक्ट हो जाएगा। और डी ऑप्शन क्या बोलता है, क्या इसके कारण डर, डर और अशांति उत्पन्न हो रही है क्या? तो ऐसा कुछ नहीं है, डर अशांति जैसी कोई बात नहीं है, बल्कि एक्साइटमेंट लोगों में बढ़ता जा रहा है आधुनिकता के साथ। इसलिए ऑप्शन इसका डी एकदम करेक्ट हो जाएगा। मात्र दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं, जल्दी जाने की आवश्यकता नहीं है, दो क्वेश्चन मात्र और है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बोलता है what does the train symbolise in the poem. कह रहा है, क्वेश्चन कहता है कि जो ये पोइम है, इस पोइम में ट्रेन किसका सिंबल है, किसका सिंबल है? तो, अ, प्रोग्रेस और एडवांसमेंट का है क्या, उन्नति और प्रगति का है? नहीं। ट्रेडिशन एंड स्टेबिलिटी का है क्या? ट्रेडिशन एंड स्टेबिलिटी का है क्या, है ना, स्थिरता का, परंपरा और स्थिरता। या फिर नेचर एंड ट्रैंक्विलिटी का है, या आइसोलेशन एंड लोनलीनेस का है? तो, अ, लोनलीनेस और आइसोलेशन, अलगाव और अकेलेपन, अलगाव और अकेलापन। तो जैसे जैसे आधुनिक समय बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, प्रोग्रेस और एडवांस मतलब उन्नति और प्रगति करते जा रहे हैं। आधुनिकता की और आधुनिकता के द्वारा उस टेक्नोलॉजी के कारण जो प्रगति हो रही है, हम उसे किसी भी प्रकार से दोष नहीं दे सकते, किसी प्रकार से दोष नहीं दे सकते। और इसीलिए हमें कहना होगा कि जिस प्रकार से इस पोइम में ट्रेन की प्रगति को बताया गया है, उस ट्रेन की ट्रेन ना समझे बल्कि उसे आधुनिकता का समय समझे, वर्तमान समय समझे, आधुनिक समय समझे, टेक्नोलॉजी की प्रगति समझे, है ना। ट्रेन के रूप में आधुनिकता को दर्शाया गया है यहाँ पर। जैसे जैसे आधुनिकता आगे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे मानव समाज प्रोग्रेस करता जा रहा है, उन्नति करता जा रहा है, एडवांस दैट मीन्स की प्रगति करता जा रहा है।
क्लियर है? तो इस ट्रेन के आ जाने से परंपरा और स्थिरता मतलब कि ट्रेडिशन और स्टेबिलिटी को कोई फर्क नहीं हुआ। हाँ ये पीछे गए हैं, पीछे गए हैं, इसको कोई ये सिंबलाइज नहीं है। ट्रेन किसका सिंबल है? यार ट्रेन का सिंबल पूछा गया है, किसका प्रतीक है इस पोइम के अंदर? ट्रेन जो है किसका प्रतीक है? तो ट्रेन भैया आगे बढ़ने का काम कर रही है, मतलब प्रोग्रेस का सिंबल है, प्रोग्रेस का सिंबल है, ठीक है ना, एडवांसमेंट का, प्रगति का सिंबल है ट्रेन। चलिए नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the overall mood और tone of the express. Completely जो ये पोइम है आपकी, इसका कंप्लीट टोन क्या है, कंप्लीट टोन क्या है, इसके कारण मतलब किस प्रकार का माहौल बनता है, जरा समझिए। क्या जॉयफुल बनता है, जॉयफुल या सेलिब्रेटरी बनता है, मतलब कि इंजॉय करने जैसा या फिर कुछ सेलिब्रेट करने जैसा कोई माहौल बनता है, या फिर मिस्टीरियस बनता है या सस्पेंसफुल बनता है, मतलब कि रहस्यमयपूर्ण बनता है, रहस्यमय या रहस्यमयपूर्ण बनता है, या फिर मेलएनकोलिक या रिफ्लेक्टिव बनता है। मेलएनकोलिक मतलब कि उदासी भरा, उदासी भरा है ना, उदास, उदासी भरा और उदासी भरा और कौन सा रिफ्लेक्टिव का, दैट रिफ्लेक्टिव का मतलब होता है दोस्तों चिंतनीय, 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 चिंतन किए जाना योग्य। चौथा बोलता है ह्यूमरस और लाइट हार्टेड, लाइट हार्टेड मतलब कमजोर दिल वाले। तो इसका जो कंप्लीट एक्सप्रेशन है, जो कंप्लीट इसका सेंस है ना, वो कंप्लीट सेंस है कि जैसे जैसे प्रगति तो हो रही है मानव समाज की, लेकिन वैसे वैसे ही मानव के जीवन में उदासी बढ़ती जा रही है, अकेलेपन के कारण, है ना, अकेलेपन के कारण उसके अंदर उदासी बढ़ती जा रही है, इसलिए ये चिंतन का विषय है, इसलिए ऑप्शन इसका सी एकदम सही हो जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स? तो इसी के साथ में हमारा आज का पहला टॉपिक होता है कंप्लीट। और डोंट वरी, ये ना सोचे कि मात्र पांच क्वेश्चन वाला ये टॉपिक था तो इतना समय लगा दिया, जब हम बीस, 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 पच्चीस, तीस क्वेश्चन एक साथ डिस्कस करेंगे तब कितना लेक्चर, लंबा लेक्चर होगा। तो ये आपकी धारणा गलत है, ऐसा सोचना नहीं है। चूंकि फ-, पहला लेक्चर था इसलिए हमने एक्स्ट्रा टाइम इस लेक्चर में लिया है ताकि आपको एक एक बात पूरी बारीकी से समझा सके, है ना, ताकि आपको पूरी सीरीज की सारी बातें समझ आए। अब आने वाले सेशनों में कोई ज्यादा एक्स्ट्रा टाइम नहीं लिया जाएगा, वही पंद्रह, बीस या पच्चीस मिनट की क्लासेस, पच्चीस मिनट लास्ट होगा आपकी क्लासेस का। चलिए तो दोस्तों नेक्स्ट अर्थात कि जो कल सेशन होने वाला है, लेक्चर नंबर टू जो होने वाला है, उसमें हम बात करेंगे एक नई पोइम की, और पोइम का नाम है the world is too much with us.
The world is too much with us किसने लिखा है? तो विलियम वर्ड्सवर्थ साहब ने लिखा है। क्लियर फ्रेंड्स? ओके, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जो नए स्टूडेंट हैं उनको मैं फिर से एक बार फिर से रिपीट कर दूं, फिर से बता दूं, यदि आप चाहते हैं हमारे था, हमारे साथ में निःशुल्क रूप से कंटिन्यू पढ़ना, नोट्स और लेक्चर के साथ में पढ़ना, है ना, थोड़े इफेक्टिव तरीके से पढ़ना, तो आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। ये सब दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में, सबकी लिंक दी गई है, ये सब ज्वाइन कर सकते हो आप, जो चाहे वो ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में सबकी लिंक है, एक बार डिस्क्रिप्शन को जरूर रीड आउट कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, thank you so much.